धर्म के क्षेत्र में द-, धर्म के क्षेत्र में परंपरा का स्थान क्या है और परीक्षा का स्थान क्या है, दोनों बातों पर प्रकाश डालने के लिए पण्डित संयम जी शास्त्री नागपुर वालों को मैं यहाँ से बुलाता हूँ। न्याय के महान विषयों को बहुत अच्छी शैली में, उत्तम शैली में प्रस्तुत करते हैं। महाविद्यालय के अध्यापक हैं और अनेक जगहों पर भ्रमण करने के बाद भी अंत समय में भी, अंत समय माने जीवन के अंत समय में नहीं, जब निर्णय करने का समय आया तब उन्होंने जैन धर्म को ऊर्ध्व रखा और बहुत संघर्षपूर्वक इस कार्य को उन्होंने किया और इस निर्णय को लिया और वर्तमान में बहुत आनंद से इस कार्य को कर रहे हैं। पण्डित संयम जी शास्त्री से निवेदन करता हूँ उक्त विषय पर प्रकाश डालें।
ओम नमः सिद्धेभ्यः। ब्राह्मणों में जो दीक्षा व्यक्ति लेता है उसे द्विज कहते हैं। क्या कहते हैं? द्विज का अर्थ होता है द्विजन्मा। तो आपने सही ही तो कहा था अंत समय में, पिछली जिंदगी को तीली लगाई तभी तो नई जिंदगी चालू हुई है। उस दृष्टि से तो मरण होने के बिना जन्म होता ही नहीं है। अपने विषय पर आते हैं। मेरा विषय है धर्म एक परंपरा नहीं है, वह एक स्वपरीक्षित साधना है। विषय बहुत अच्छा है। विषय को अनेक दृष्टिकोणों से देखा जा सकता है। धर्म परंपरा भी है और स्वपरीक्षित साधना भी है। इसे ऐसा भी देखा जा सकता है कि धर्म परंपरा ही है, स्वपरीक्षित साधना नहीं है, और कोई दिक्कत भी नहीं है। क्यों? क्योंकि तत्वार्थ सूत्र के तीसरे सूत्र में ये कहा था, क्या कहा था? तन्निसर्गादधिगमाद वा। आपको यदि निसर्ग से सम्यक दर्शन हो रहा है तो ये परंपरा नहीं है तो क्या है? कहाँ से बताओगे कि सम्यक दर्शन हुआ? पहले किसी जन्म में आपको देशना मिली थी, मिली थी, उसका आज का क्या रूप समझाओगे आप? कुछ नहीं समझा सकते। आप आज का कोई स्वरूप समझाने बैठोगे तो तब आपको फिर बहुत सारी बातें कहनी पड़ जाएंगी कि भाई साहब अभी कैसे हुआ। तो राजवार्तिककार कहते हैं, शेर को दहाड़ना किसने सिखाया, गाय को सरल होना किसने सिखाया, सम्यक दृष्टि होना किसने सिखाया? स्वभाव से सम्यक दर्शन हो रहा है। ये ऐसी बातें कह के मैं आपकी परंपरा की सुरक्षा ही कर रहा हूं। जैसे सबको हुआ वैसे इनको हुआ, कोई परंपरा में दोष नहीं था। हम लेकिन स्वपरीक्षित साधना की बात क्यों कर रहे हैं? क्योंकि नहीं हुआ ना परंपरा से।
यदि हो सकता होता, निसर्गत सम्यक दर्शन हो रहा होता, तो आज हम सुनने ही क्यों बैठे होते संयम भैया को? परिस्थिति का कोई मौका ही नहीं था। आज सुन रहे हो मतलब अभी तक धर्म नहीं हुआ है, और हो गया है तो रिवीजन करने में क्या जा रहा है। ये उस दृष्टिकोण से ये स्वपरीक्षित साधना पर हम चिंतन मनन कर रहे हैं। दर्शनों में बहुत सारे दर्शन हैं, उसमें बहुत सारा चिंतन मनन इस विषय पर किया जाता है। धर्म क्या है, धर्म क्या नहीं है। मीमांसकों ने कुछ कहा, सांख्यों ने कुछ कहा, नैयायिकों ने कुछ कहा, बहुत बहुत हिसाब किताब है। ऐसा नहीं है आज हम पहली बार बैठे हैं इस मुद्दे पर बात करने के लिए। अष्टसहस्री नाम का अपना एक बहुत अच्छा ग्रंथ है, वो ग्रंथ विद्यानंद स्वामी ने लिखा है। उसके कारण जैन दर्शन को बहुत ख्याति विश्व भर में मिली है। जैन दर्शन को इतना पॉपुलेशन ही क्या है, उसके बाद हमारा दर्शन खत्म नहीं हो रहा। बहुत सारा चिंतन मनन है, उस पर आप विचार करें तो आपको पता चले कि वहाँ उन्होंने कहा कि धर्म क्या चीज़ है। बिल्कुल प्रारंभ का विषय है, तो वो कहते हैं आज्ञा से भी धर्म होता है, परीक्षा से भी धर्म होता है, दोनों के उभय से भी धर्म होता है, बिना दोनों के भी धर्म होता है। आज्ञा से धर्म होता है, भैया उठो, खड़े हो जाओ आदि, वहां से उठ करके वहां जाओ, वहां से किसी बंदे को हमने उठ करके यहाँ बुलाया, ये हम हिसाब किताब जो लगवा रहे हैं नॉन वर्बल, आज्ञा से भी सम्यक दर्शन हो जाए, हमने मान लिया। परीक्षा से भी सम्यक दर्शन होता है, कैसे भाई? बहुत मेहनत करनी पड़ती है, क्या सही है क्या, नाना युक्ति प्राबल्य दौर्बल्य अवधारणाएं परीक्षा, बिना परीक्षा किए कहाँ से काम बनता है, बहुत हिसाब लगाना पड़ता है, ऐसा है, ऐसा है कि ऐसा है, ऐसा है कि ऐसा नहीं है, बहुत हिसाब किताब लगाना पड़ता है, तब जाके परीक्षा होती है। तो हमने आज तक कितना हिसाब लगाया? मम्मी ने कहा सुबह खाना नहीं मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा? मंदिर हो के आओ। रात को कुछ खाने नहीं मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा? हमारे यहाँ नहीं मिलता। ये सारा का सारा जो हिसाब किताब चल रहा है हमारा, वो आज्ञा से तो चल ही रहा है। कहाँ परीक्षा के मौके मिलते कितनों को हैं, और परीक्षा के मौके जिन्हें मिल गए हैं, ये संस्कार इतनी बड़ी चीज है, आपको किसी दिन परीक्षा करने पर मजबूर कर ही देगी। वो माँ-बाप जो बच्चों से ये सारा काम करवा रहे हैं धर्म के क्रियाकांड का, मैं उन्हें बहुत धन्यवाद देता हूँ। बस उनसे इतना और निवेदन करता हूँ कि आपके पास उत्तर होने चाहिए इन सारे प्रश्नों के कि ये क्यों, वरना दिक्कत यही हो जानी है कि बच्चा आपसे यही पूछेगा और फिर क्या करेगा, तुम्हारे घर में तो नहीं खाएगा, बाहर खाएगा। कल हमारा एक बच्चा कह भी रहा था, ये जो परिस्थितियां हैं, ये परिस्थितियां क्यों हैं? क्योंकि हम क्यों का जवाब नहीं जानते। इस क्यों के जवाब का नाम है परीक्षा। इस क्यों को खड़ा करने का नाम है परीक्षा। वो करना बहुत आवश्यक है। देखो, अब धर्म के संबंध में हम क्या-क्या काम करते हैं। गुरुदेव तो सीधे एक लाइन में सबको खड़ा कर देते हैं, दया, दान, व्रत, भक्ति, सब बिल्कुल एक लाइन में। उसके संबंध में मैं एक शेर सुनाता हूं आपको, सुनिएगा। इबादतों के शोर में शहादत की मदहोशी है। क्या कहा? इबादतों के शोर में शहादत की मदहोशी है। इबादत मतलब पूजा। सुबह पूजा की थी हमने, अभी भक्ति करेंगे हम। इबादत, इबादत के शोर में बहुत जोर जोर से, जोर जोर से हम पूरी दुनिया भर में भक्ति पूजा कर रहे हैं, बहुत शोर जोश में आकर के। इसमें हम क्या समझ रहे हैं कि हम शहीद हो रहे हैं। किसके नाम पे? धर्म के नाम पे। धर्म किया है हमने, सुबह सुबह हमने अभी दो घंटे धर्म किया है, अभी हम धर्म और करेंगे। आप कानों में अभी जो मुझे सुन रहे हैं, धर्म ही तो कर रहे हैं। शोर, शोर की शहादत में हमें मदहोशी छा रही है कि हम धर्म कर रहे हैं। अजपा जाप में भी रिवायतों की मगरूरी है। अजपा जाप में भी रिवायतों की मगरूरी है। अजपा जाप मतलब पूरे टाइम एक ही चीज, राम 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 राम, मरा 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 मरा, एक ही हम चीज को रटते जा रहे हैं। अजपा जाप, उसमें रिवायत अर्थात हमने उसको आदत बना लिया है, परंपरा बना लिया है। अब उसमें क्या हो रहा है, हमें मान चढ़ रहा है, मैं धर्मात्मा हूं, कितनी आज की जाप कितनी हुई। एक जब भाई साहब हम एमबीए के कॉलेज में पढ़ा रहे थे, उस समय एक हमारे प्रोफेसर मुझसे ये आकर के पूछा करते थे कि हम विद्यासागर महाराज के पास जाते हैं, हम और लोगों के पास जाते हैं, हम बहुत सारे लोगों, वो हिंदू टीचर मुझसे ही कह रहे हैं, आप दिन भर में कितनी देर ध्यान के लिए बैठते हैं? दो घंटे बैठ जाते होंगे, चार घंटे ब-, बैठ जाते होंगे, आप तो ज़्यादा धर्मात्मा लगते हैं, तार्किक लगते हैं। वो मुझसे ऐसा पूछ रहे थे, हमारे, अ, मतलब एक हिंदू प्रोफेसर <clears throat> उस टाइम पर। तो ये बहुत परिस्थिति बहुत बनती है। अजपा जाप, कितने घंटे आप पे जाप हो रहा है, कितने घंटे बैठ करके आप ये सब काम कर रहे हो। अरे पल दो पल का साथ है इनका। कितनी देर की भक्ति होती है, कितनी देर की पूजा होती है, कितनी देर हम लोगों को सुन लेते हैं, कितनी देर तक हमारा ये जाप चलता है। पल दो पल का साथ है इनका। और फिर से हुई गरीबी है, और फिर हम सारे खाली हो जाते हैं। अब क्या करें, हो गई भक्ति, क्या करें, पूजा हो गई, क्या करें, स्वाध्याय हो गया, क्या करें। ये सारा इतना खालीपन है, इतना खालीपन है, हम कैसे भी करके उसे बस भरना चाह रहे हैं, कुछ ना कुछ करना चाह रहे हैं। तो इसीलिए परंपरा के नाम पर हम कुछ ना कुछ करते रहते हैं और वो उसको बहुत ज़रूरी समझते हैं।
इस परिस्थिति का एक चिंतन मनन आपके सामने रखा है। फिर आप कहोगे नहीं भैया, इसमें भगवान की वाणी है, जिनेंद्र देव ने कहा था, जिनेंद्र भगवान के द्वारा बताया गया ये मार्ग है, षटावश्यकों का उल्लेख हमारे यहाँ पद्मनंदी पंचविंशतिका में किया है, भगवान ने ही कहा है ये सब। अब यदि आप ऐसा कहो तो उसके लिए मैं आपको एक कबीरदास जी की शैली में लिखा दोहा सुनाता हूं। आदि से महावीर तक, आदि से महावीर तक हम सुनते रहे सुधर्म, उनसे यदि हो धर्म तो इतने क्यों हैं विधर्म। यदि भगवान महावीर के उपदेश से कल्याण होना था तो वहां बैठे-बैठे लोगों में कितनों का कल्याण हुआ। आदिनाथ के उपदेश से कल्याण होना था तो फिर मारीची जैसों का कल्याण क्यों नहीं हुआ? यदि इतने विधर्म आज हैं, न धर्मो धार्मिक बिना, हम सभी विधर्म हैं, विधर्मी हैं, एक ही बात है, क्या है, हम सब क्यों बचे हैं यदि आज तक इतना बढ़िया उपदेश हम सबने सुन रखा था? हम सब क्यों बचे? यदि उपदेश में इतना दम था तो ये सारा काम हो जाना चाहिए था, लेकिन ये काम आज तक हुआ नहीं है। हुआ नहीं है तब तो हम बैठे हैं ये सब काम करने और सुनने, मनने, समझने के लिए ये सारी मेहनत कर रहे हैं हम। तो उस दृष्टिकोण से ये वाली और बात इंपॉर्टेंट होती है कि भगवान के उपदेश ने इसमें क्या किया। भगवान के उपदेश का यदि निमित्त हम धर्म में कह रहे हैं तो जो व्यक्ति ने उनके उपदेश का एकांत ग्रहण कर लिया है, जो कि मिथ्या एकांती हो गया है, वो किसको उपदेश का कारण कहेगा? आज ढूंढते ढूंढते हम आदिवासियों में जाके आदिनाथ की मूर्ति को ढूंढ ही आते हैं, कहीं भी जा करके ढूंढने जाते हैं तो कहाँ कहाँ हमें अवशेष मिलते हैं। कितने सारे पुराने, आज से पचास साल पहले के मैं आपको दस लेख दे सकता हूँ जो शिवजी और आदिनाथ के एकत्व का कंपैरिजन कर रहे हैं। आशय समझ में आ रहा है आपको कि ये कहानी कितनी पुरानी है, ये बात कितनी पुरानी है। अब इस सारे मुद्दे को मैं समेटता हूं और आपके सामने कुछ ऐसे आगम रखता हूं जिससे आपको ख्याल में आए, भाई साहब अभी भी नहीं, खत्म नहीं हुआ है, धर्म खत्म नहीं हुआ है, नहीं तो आज अभी तो तुम इस हालत में हो साहब, छोड़ो छाड़ो खत्म करो भैया, कुछ नहीं हो सकता। तो देखो वहां वो क्या कहते हैं, धर्म के संबंध में इतनी गहरी बात कह रहे हैं। पहले तो तुम ये समझो जीव करता क्या है। धर्म को करने वाले को क्या कहते हैं? धर्मात्मा। धर्मात्मा का बताओ समय सार में दूसरा नाम क्या है? नाणी।
अरे किसे कहते धर्मात्मा? नानी, नानी मतलब ज्ञानी, है ना। 75 नंबर की गाथा है समय सार की, आजकल मेरी बहुत फेवरेट है। दादा, थैंक्स टू दादा। <clears throat> गाथा में देखो उन्होंने क्या गजब की बात कही है। वो कह रहे हैं, कम्मस्सय परिणामम नो कम्मस्सय तहेव परिणामम न करे ये मादा जो जान दिसो हवदीणानी। अरे कानों में तुमने कर्णेंद्रिय का विषय भक्ति को बनाया है, इसमें धर्म नहीं है। तुमने यदि जिनवाणी के विषय में कर्णानुयोग को पढ़ते पढ़ते भैया कौन सी मार्गणा में कौन से गुणस्थान के संबंध में किस किस प्रकार से हिसाब लगेगा, तुमने ये हिसाब लगाया है, एक क्षयोपशम ज्ञान का विषय है, इसका धर्म से कोई संबंध नहीं है। क्या कह रहे हैं वो? अनुमान ज्ञान का विषय है वो साधारण, ये साधारण प्रत्यक्ष ज्ञान का विषय है, ये इन सब में कुछ दम नहीं है। दम कहाँ है भाई साहब? ये सिर्फ और सिर्फ ज्ञान के विषय हैं, इनका धर्म से कोई लेना देना नहीं है। क्षयोपशम ज्यादा हो गया है, नंबर ज्यादा आ गए, क्षयोपशम कम है, नंबर कम हो गए, इस बात का धर्म से कोई संबंध ही नहीं था। कंपटीशन थोड़ी होती है, एक बार अनिवृत्तिकरण में घुस गए उसके बाद सबके परिणाम बराबर। ये परिस्थिति का विचार करके देखो आप, आपको पता चलेगा धर्म कितनी गजब की चीज थी। इसको करने के लिए बाहर कहीं जाना नहीं था, लेकिन हम बाहर कभी, बाहर से कभी अंदर आए ही नहीं हैं, इसलिए बाहर ही एक को छोड़कर दूसरे को ग्रहण करने से धर्म समझ रहे हैं। एक छूट जाएगा शायद दूसरा आ जाएगा। प्यार करने वाला व्यक्ति एक को छोड़ देता है, दूसरे को पकड़ता है, दूसरे को छोड़ता है, तीसरे को पकड़ता है, बस इसी को ना, इसी का नाम प्यार समझता है। वो कभी अंदर गया ही नहीं कि प्यार आ कहां से रहा था। आज तो खुद से रहा है, तू ही तो प्रेम कर रहा है, तो तू खुद से प्रेम क्यों नहीं कर लेता? बेस्ट है, हमेशा तेरा प्यार सक्सेसफुल होगा। इसका नाम धर्म है। <laughs> एक अंतिम आपको, अ, श्लोक और सुनाता हूं। यह है द्रव्य स्वभाव प्रकाशक नय चक्र का। वहां वो कहते हैं, जो कि रहस्यपूर्ण चिट्ठी ने भी, चिट्ठी में भी कोट किया है, अ, टोडरमल जी ने, तच्चाणे सण काले समयं बुज्झेहि जुत्तिमग्गेण नो आराहण समये पच्चक्खो अणुहवो जम्हा। तत्व की आराधना के काल में युक्ति बहुत लगानी पड़ती है। जब विश्व का स्वरूप क्या है, कैसा है, कितना है, क्यों है, सब में आपको दिमाग लगाना पड़ता है। लेकिन एक बार आराधना का समय आने दो, फिर तो तुम्हें कहीं दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं है। इन दोनों बातों का गंभीरता से आप चिंतन करें तो आपको पता चलेगा कि धर्म कितनी गहराई से एक स्वपरीक्षित साधना है, क्योंकि स्वपूर्वार्थ व्यवसायात्मकम ज्ञानम प्रमाणम। धन्यवाद। जय जिनेन्द्र।